दोस्तों, साल 2022 में भारत और इजिप्ट के रक्षा मंत्रियों द्वारा रक्षा के क्षेत्र में साझेदारी को मज़बूत करने के लिए एक महत्वपूर्ण एग्रीमेंट साइन किया गया था, जिसके बाद भारत और इजिप्ट ने डिफेंस के क्षेत्र में लगातार अपना विस्तार किया और इजिप्ट भारत के साथ अपने कूटनीतिक एंगेजमेंट भी बढ़ा रहा है। लेकिन अब इजिप्ट के राष्ट्रपति के दौरे के ठीक पहले इजिप्ट ने भारत से उस हथियार की मांग कर ली है, जिसे भारत ने खासतौर पर चीन का सामना करने के लिए विकसित किया है। दरअसल टैक्टिकल रिपोर्ट के हवाले से यह खबर निकलकर सामने आई है कि इजिप्ट की मिनिस्ट्री ऑफ़ प्रोडक्शन भारत के डीआरडीओ के साथ बातचीत कर रही है ताकि इजिप्ट भारत से प्रलय टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल की खरीद कर सके, जिसका इस्तेमाल इजिप्ट अपने देश की सुरक्षा और ऑफेंसिव क्षमता को बढ़ाने में करेगा, क्योंकि प्रलय अपनी श्रेणी की कुछ सबसे शक्तिशाली और सटीक मिसाइलों में से एक है, जो कि इजिप्शियन सेना के लिए काफ़ी बड़ी उपलब्धि हो सकती है। इजिप्ट भारत के साथ इस मिसाइल की खरीद को लेकर लगातार बातचीत कर रहा है और इस डील के तहत इजिप्ट भारत से प्रलय मिसाइल की लोकल प्रोडक्शन और ट्रांसफ़र ऑफ़ टेक्नोलॉजी भी चाहता है, ताकि वह इस मिसाइल का प्रोडक्शन अपने देश में ही स्वतंत्र तौर पर कर सके। हालाँकि इसका मतलब यह नहीं है कि प्रलय मिसाइल का फुल प्रोडक्शन इजिप्ट खुद अपने आप ही करेगा, लेकिन ऐसा हो सकता है कि भारत से इन मिसाइलों को असेंबल करने के लिए किट इजिप्ट भेजी जाए, जिसे इजिप्ट में असेंबल करके इजिप्शियन सेना इस्तेमाल करे। इसके अलावा क्योंकि प्रलय एक बेहद ही महत्वपूर्ण मिसाइल है और यह मिसाइल भारत की रॉकेट फोर्स का भी एक काफ़ी महत्वपूर्ण भाग होगी, इसीलिए इसकी टेक्नोलॉजी भारत इजिप्ट को देगा या फिर नहीं, इस पर अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता। लेकिन जिस तरह से भारत और इजिप्ट के रक्षा संबंध पिछले कुछ महीनों में तेज़ी से डेवलप हुए हैं, उससे इस बात की संभावना काफ़ी ज़्यादा है कि भारत प्रलय मिसाइल की सप्लाई को लेकर तैयार हो जाए, जो कि तेजस फाइटर विमानों के साथ मिलकर एक अच्छा स्ट्राइक पैकेज बना सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है कि केवल कुछ ही दिनों में भारत का गणतंत्र दिवस आने वाला है और इस गौरवशाली मौके पर खुद इजिप्ट के राष्ट्रपति भारत आएँगे, जिन्हें चीफ ऑफ़ गेस्ट के तौर पर आमंत्रित किया गया था। मतलब कि जब इजिप्ट के राष्ट्रपति भारत के गणतंत्र दिवस के मौके पर देश का दौरा करेंगे, तब हो सकता है कि सौ तेजस फाइटर विमानों की डील और प्रलय मिसाइल की डील एक साथ ही साइन कर ली जाए, क्योंकि अक्सर फाइटर विमानों से जुड़ी डील दो देशों के शीर्ष नेताओं के बीच ही हस्ताक्षर की जाती है। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि फ्रेंच राष्ट्रपति के भारत दौरे के समय नौसेना के लिए खरीदे गए 26 फाइटर विमानों की डील पर आधिकारिक मोहर लगाई जाएगी, यानी इस बात में कोई भी शक नहीं है कि इजिप्शियन राष्ट्रपति का यह भारत दौरा बेहद ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा और इस पर पूरी दुनिया की नज़रें होगी, क्योंकि अगर इजिप्ट ने भारत से तेजस फाइटर विमान खरीद लिए तो इजिप्ट तेजस का पहला एक्सपोर्ट कस्टमर बन जाएगा और अंतर्राष्ट्रीय रक्षा बाज़ार में तेजस को एक्सेप्टेंस मिलनी शुरू हो जाएगी। वहीं पर अगर बात करें प्रलय मिसाइल की तो प्रलय भारत द्वारा विकसित की गई पहली टैक्टिकल क्वासी बैलिस्टिक मिसाइल है, जो कि साल 2011 में टेस्ट की गई प्रहार मिसाइल की ही एक वेरिएंट है। लेकिन प्रलय प्रहार के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा एडवांस और शक्तिशाली है, जिसकी मारक क्षमता डेढ़ किलोमीटर से लेकर 500 किलोमीटर तक की है। इसके अलावा इस मिसाइल का विकास खास तौर पर भारतीय सेना की शर्तों पर किया गया, ताकि यह युद्ध के मैदान में काफ़ी कारगर साबित हो सके। हालाँकि अगर इस खबर को रक्षा निर्यात के सिरे से देखने की कोशिश करें तो इस बात में कोई भी शक नहीं है कि साल 2022 भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट के लिए एक बेहद ही सफल साल रहा, जिसमें भारत ने करोड़ों डॉलर के हथियार एक्सपोर्ट किए। साथ ही ये साल भी रक्षा निर्यात के मामले में काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि भारतीय हथियार लगातार एडवांस होते जा रहे हैं और हमारे हथियारों पर दुनिया के देशों का भरोसा भी लगातार बढ़ रहा है, जो कि हमारे डिफेंस इकोसिस्टम और अर्थव्यवस्था की मजबूती के लिए काफ़ी अच्छी खबर है। बहरहाल बढ़ते हमारी दूसरी खबर की तरफ़ तो दोस्तों ये खबर जनरल इलेक्ट्रिक द्वारा भारत को सप्लाई किए जाने वाले F four zero four I N two zero engine की तरफ़ से निकल कर आ रही है, जिनका इस्तेमाल हम हमारे तिरासी Tejas mark one A fighter विमानों को ऊर्जा प्रदान करने के लिए करेंगे। दरअसल न्यूज़ के अनुसार अब इन इंजन की डिलीवरी भारत को इस साल के अगले कुछ महीनों में शुरू कर दी जाएगी, क्योंकि भारत तेजस फाइटर विमानों के प्रोडक्शन को शुरू करने की तैयारी कर रहा है। भारत ने इस इंजन की डील साल 2021 में की थी, जिसके तहत हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने जनरल इलेक्ट्रिक के साथ 716 मिलियन डॉलर की कीमत पर निन्यानवे GE F four zero four I N two zero engine खरीदने की डील पर हस्ताक्षर किए, जिसके तहत तिरासी तेजस फाइटर विमानों के लिए निन्यानवे इंजन खरीदे गए, जिनमें भारत लगभग 16 इंजन का बैकअप लेकर चलना चाहता है, ताकि भविष्य में अगर हमें तुरंत इंजन बदलने की ज़रूरत हुई तो हमारे पास अतिरिक्त इंजन मौजूद होंगे, जिसकी वजह से हमें अमेरिका से तुरंत मदद मांगनी नहीं पड़ेगी। दोस्तों, कुल मिलाकर चीज़ों को समझने की कोशिश करें तो भारत के फाइटर विमान प्रोजेक्ट तेज़ी से अपने ट्रैक पर आगे बढ़ रहे हैं और हर नए फाइटर विमानों के साथ भारत अपनी फाइटर जेट मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी को अपग्रेड कर रहा है, जिसका इस्तेमाल हम हमारे और भी ज़्यादा एडवांस फाइटर विमानों को सफलतापूर्वक मैन्युफैक्चर और ऑपरेट करने में करेंगे। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। इन दोनों ही टॉपिक पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। साथ ही हमारी आने वाली डिफेंस और वर्ल्ड अफेयर से जुड़ी ऐसी डेली वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबा लें। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।